Hello all, this is Meenakshi and welcome to Guidely. Guys, आज ECGC PO का एग्ज़ाम था और मेरा सेकंड शिफ्ट में था, इस वजह से थोड़ा सा लेट हो गया। तो बात करते हैं, उसके बारे में डिस्कस करते हैं कि किस हिसाब से पेपर का लेवल था और Good Attempts आपके क्या हो सकते हैं। ओके, तो रीजनिंग से स्टार्ट करते हैं। तो मैंने जैसे सीक्वेंस से किया मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले मैंने सिलॉक्स के फाइव क्वेश्चंस किए, उसके बाद जो आपका इनइक्वालिटी था वो किया, एक दो क्वेश्चंस आपके मिसलेनियस थे उनको कर दिया। फिर उसके बाद अनसर्टेन वाली जो पजल होती है, सीटिंग अरेंजमेंट होती है, उसके तीन क्वेश्चंस थे वो किया। इसके बाद आपका डायरेक्शन डिस्टेंस के थ्री टू फोर क्वेश्चंस थे वो डुएबल थे, करने वाले थे। लॉजिकल रीजनिंग के क्वेश्चंस डुएबल थे। अब पजल्स मैं यहाँ पर स्किप करने वाली थी, तो मैंने यहाँ पर दो पजल आपकी की थी, दो या तीन पजल की थी। एक थी आपकी जिसमें सिक्स वो दे रखे थे, सेवन मंथ्स दे रखे थे, उसके बाद कब कब कौन सी मूवी रिलीज़ होती है, तो बहुत ईजीली ये बन गई थी। आपका पॉसिबिलिटी दो, एक तो मतलब दो बननी थी और एक बहुत जल्दी कैंसिल हो गई थी, तो आप इसको ईजीली कर सकते थे। इसके बाद आपका क्या था, यहाँ पर एक पजल और थी, तो वो एग्जैक्टली मुझे अभी याद नहीं आ रही। और इनपुट आउटपुट वाला जो क्वेश्चन था उसमें मैं स्टक कर गई थी, फिर वो मैंने स्किप कर दिया था। तो किसी का बना होगा तो ठीक है, नहीं तो मेरा से तो मेरा उस टाइम दिमाग काम नहीं किया था। ओके, तो मुझे लगता है यहाँ पर अगर रीजनिंग की हम बात करें तो ट्वेंटी फाइव प्लस थर्टी क्वेश्चंस या इक्कीस से लेकर तीस के बीच में काफ़ी बच्चों ने यहाँ अटैम्प्ट किया होगा। और बात बता दें यहाँ पर आपकी कि वैकेंसीज बहुत कम है, तो जिसने अच्छे अटैम्प्ट किए होंगे उसके चांसेस यहाँ पर ज़्यादा रहेंगे। ओके, और विद एक्यूरेसी, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, अगर ये तो वो वाला एग्ज़ाम तो है नहीं कि हम लोग क्लर्क का कि हाँ यहाँ से एजम्पशंस आपको दे दें कि हाँ इसके बीच जाएगा, तो डेफिनेटली यहाँ आपके अटैम्प्ट ज़्यादा होने चाहिए। मतलब कि मुझे लगता है रीजनिंग में आपके ट्वेंटी फाइव अराउंड या थर्टी अराउंड अटैम्प्ट होने चाहिए। ओके, अब बात करते हैं आपका इंग्लिश की, ठीक है। तो इंग्लिश जिसकी बहुत अच्छी होगी तो मुझे लगता है उसने फोर्टी में से थर्टी सेवन थर्टी एट किए होंगे। ओके, मैंने यहाँ पर थर्टी टू क्वेश्चंस किए थे और मुझे जो लेवल लगा था इंग्लिश का वो मुझे ईजी टू मॉडरेट लगा, कोई बहुत टफ मुझे इंग्लिश यहाँ पर नहीं लगी। आपके एरर डिटेक्शन थे, आपका पैसेज था मंकी और ऐप्स पर बेस्ड था एक, और आपके फिलर्स थे, तो ये सारी चीज़ें थी। पैराजम्बल बहुत ईजी था और वर्ड स्वैपिंग मतलब कि बी सी डी ए करके आपके जो वर्ड्स होते हैं उनको अरेंज करना था वहाँ पर सेंटेंस में, तो ये सारी चीज़ें डुएबल थी, आप कर सकते थे। ओके, तो मुझे लगता है यहाँ पर twenty five to thirty marks, मतलब थर्टी तो मान के ही चलो इंग्लिश में, क्योंकि भाई कट ऑफ हाई जानी तो अटैम्प्ट्स भी हाई यहाँ पर होने चाहिए। ओके, अब बात करते हैं हम किसकी। इसके बाद आपका सेक्शन आया था किसका, कंप्यूटर का। तो कंप्यूटर में मैंने यहाँ सिर्फ ट्वेंटी में से इलेवन क्वेश्चंस किए थे, क्योंकि मुझे थोड़े क्वेश्चंस आ नहीं रहे थे और फिर मैं यहाँ पर नेगेटिव नहीं करना चाहती थी। ओके, और मुझे क्वेश्चंस भी नहीं याद आ रहे, बट यहाँ पर मुझे लगता है कि कंप्यूटर का पेपर भी मॉडरेट था, कोई बहुत ईजी नहीं था। ओके, अब बात करते हैं आपके जीए की। तो जीए का जो सेक्शन था गाइस वो बहुत हार्ड लगा मुझे आज, एंड मेरे सिर्फ फोर्टीन क्वेश्चंस ही हुए जीए में और वो मैंने एकदम करेक्ट किए हैं, ठीक है। और बात जैसे तो मैं पढ़ रही थी जीए, ऐसा नहीं कि मेरी जीए इतनी वीक है कि मैं वहाँ ना कर पाती, बट मुझे क्वेश्चंस वहाँ आ नहीं रहे थे और हो सकता है किसी ने वहाँ अच्छे अटैम्प्ट किए हो, बट ये मेरे अटैम्प्ट थे कि मैंने सिर्फ चौदह ही अटैम्प्ट किए जीए में। ओके, और आप लोग भी कमेंट करके बताइएगा कि आपको जीए का लेवल कैसा लगा यहाँ पर। अब बात करते हैं इसके बाद आपका आया मैथ्स। तो मैथ्स आपका ईजी था। मैं क्यों बोल रही हूँ ईजी था, क्योंकि पंद्रह मार्क्स तो कोई भी यहाँ पर गेन कर सकता था और उसकी लड़ाई है भी नहीं यहाँ पर। क्यों? क्योंकि आपकी वैकेंसीज कम है, तो ऑब्वियसली आपको यहाँ पर अच्छा स्कोर करना चाहिए था मैथ्स में। क्यों? क्योंकि मैथ्स का पेपर इजी था। मैं बात करूँ कुछ आपकी वर्ड प्रॉब्लम्स थी जो मॉडरेट लेवल की मुझे दिखी, अदरवाइज एक डीआई आपकी मॉडरेट लेवल की थी, बाकी सारी चीज़ें आपकी ईजी थी। जैसे कि आपका छः मिसिंग नंबर सीरीज़ थी, वो ईजी था। क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो गया आपका, अप्रॉक्सीमेशन की फाइव टू सिक्स क्वेश्चंस, तो यहीं से आप पंद्रह सोलह नंबर ले सकते थे। फिर उसके बाद आपकी आती है डीआई, तो डबल पाई चार्ट था और मेल फीमेल का रेशियो दिया गया था, ठीक है, तो आपको वहाँ से टेबल बना के इजीली आप सॉल्व कर लेते, वो डुएबल था, वो मैंने किया। और एक आपकी आई थी बार ग्राफ बेस्ड, जिसमें आपका टी, कॉफ़ी और जूस तीनों दे रखे थे और बहुत ही इजी डेटा था उसका। बस ये था कि क्वेश्चन कुछ कुछ उनकी फ्रेमिंग थी वो four to five to six line की थी, तो वो आपको कहीं ना कहीं थोड़ा सा किसी को नर्वस कर रहा होगा, बट वो ईजी था, जिसका प्रैक्टिस होगा वो ईजीली यहाँ पर कर लेगा। एक डी आई आपकी बहुत अच्छी आई थी यहाँ पर, वो मुझे लगा कि जिसका लेवल अच्छा था। उसमें क्या था आपका साइंस और मैथ्स के परसेंटेज दिए हुए थे मार्क्स के, वो कितना करेक्ट करता है कितना इनकरेक्ट करता है एक स्टूडेंट। करेक्ट करने पर उसको टू मार्क्स मिलते हैं और गलत करने पर उसका एक मार्क्स यहाँ पर कट होता है, ओके। और दोनों में जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस थे वो डिफरेंट थे। और ये दे रखा था कि बी में जो साइंस के स्टूडेंट, बी ने जो साइंस में क्वेश्चन करेक्ट किए वो कितने थे, फिफ्टी सिक्स, ठीक है। तो इस पर बेस्ड डी आई थी, टेबल बेस्ड आपकी, ये दे रखा था, इसका लेवल अच्छा था। तो ये सारी चीज़ें थी जो आपका ECGC का पेपर था। तो ये थोड़ा सा लेंदी और मॉडरेट लेवल का था। बात करें जीए की, जहाँ पर बच्चा स्कोर ज़्यादा गेन कर लेता, तो यहाँ पर वो इतना नहीं कर पाया होगा, क्योंकि मुझे भी हार्ड लगा। तो मुझे लगता है एवरेज स्टूडेंट का जो रहा होगा, क्योंकि मैंने भी लास्ट टाइम से आरबीआई के लिए इतना सब पढ़ा था जीए का, तो उस हिसाब से मैं खुद नहीं कर पाई यहाँ पर। पर कोई नहीं, फेज़ टू से अब उम्मीद है तो चलो उसको करेंगे। बाकी ECGC से तो मुझे इतनी कोई उम्मीद नहीं है यहाँ पर, क्यों? क्योंकि वैकेंसीज बहुत ज़्यादा कम है और कट ऑफ डेफिनेटली इसकी हाई जाएगी। हाँ, एक चीज़ और बतानी थी आपको, डिस्क्रिप्टिव का टॉपिक, ओके। तो डिस्क्रिप्टिव मेरा बाय लक फंस गया यहाँ पर इंडियन एक्सप्रेस का, ठीक है। मैंने कुछ दिन पहले न्यूज़ पढ़ी थी, वो थी आपका क्या कि जो ऑनलाइन स्ट्रीमिंग होती है ओटीटी प्लेटफॉर्म पर, उनकी सेंसरशिप को लेकर था, ठीक है, तो उसके बारे में लिखना था। और दूसरा था आपका कि ग्रीन इंडस्ट्री के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस क्या हैं, इस पर था। तो आपको एक सेलेक्ट करना था, मैंने ओटीटी वाला किया था यहाँ पर, क्योंकि उसके बारे में मैंने पढ़ा भी था काफ़ी, तो मुझे उस बारे में मतलब अच्छे से मैंने लिख दिया था, 150 वर्ड्स का था। और इसके बाद आपका प्रिसाइज राइटिंग वाला आता है गाइस, तो वहाँ पर क्या था, आपके दो पैसेज दिए थे, दूसरा मैंने नहीं पढ़ा, आई थिंक शायद कोविड नाइन्टीन के ऊपर कुछ था। पहला वाला जो था वो था न्यूट्रिशन के ऊपर टीनेजर्स की, तो जो रिसर्च आया उसके हिसाब से जो आपके क्या कहते हैं मेटाबॉलिक सिंड्रोम होते हैं, इसके ऊपर था कि हमारी डाइट क्या होनी चाहिए। और मतलब जनरली आजकल बीपी, हार्ट डिसीज़ और ये जो आपका डायबिटीज़ है ये बहुत ज़्यादा हो गया है, मतलब कम एज में भी होने लगा है, तो इस पर बेस्ड आपका आया था पूरा, तो आप उसको पढ़ के ईजिली लिख सकते थे। मुझे लगता है फोर्टी मिनट्स यहाँ पर ज़्यादा मतलब थे, क्योंकि हम लोग का थोड़ा सा टाइम दो मिनट मेरे लास्ट के बच भी गए थे, क्योंकि आपके वर्ड्स लिमिट होती है वहाँ पर, तो आप कितना ज़्यादा मतलब लिखोगे, कितना ज़्यादा समझोगे, तो जिसका भी होगा वो करके बैठ गया था, ठीक है। तो पेपर का लेवल की अगर हम बात करें तो देखो आरबीआई तो है ही सबका बाप। यहाँ पर ईसीजीसी का जो पेपर का लेवल था, मुझे जीए यहाँ पर हार्ड लगी कि बहुत ज़्यादा मतलब हार्ड लगी, बाकी तो सब चीज़ें थी एवरेज था। अब बात करते हैं देखो रिजल्ट की, तो कट ऑफ यहाँ पर मैं तो डिसाइड नहीं कर सकती, क्योंकि भाई मेरा खुद ही फर्स्ट अटैम्प्ट था इसका ईसीजीसी का, और आपकी वैकेंसीज बहुत कम है, तो उस हिसाब से कट ऑफ डेफिनेटली आपकी हाई जाएगी। तो wait for the result and all the best जिसने भी किया हो। और बाकी आप लोग अपने जो अटैम्प्ट्स हैं वो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जो क्लास है आपकी वो गाइस कल होगी, ठीक है, टेन पी एम, क्योंकि अब मैं बहुत लेट आई क्योंकि मेरी सेकंड शिफ्ट थी, तो आज क्लास मैं नहीं ले पाऊँगी, उसके लिए सॉरी। बट कल आपकी टेन पी एम पर मंडे को क्लास होगी, और जितने भी स्टूडेंट मैथ्स बेसिक से पढ़ना चाहते हैं तो प्लीज़ आप लोग टेन पी एम पर मुझे ज्वाइन कर सकते हो। पी डी एफ भी मिलेगी आपको और क्लासेस भी मिल रही हैं बेसिक से, और लेवल आप खुद आके क्लास का देख सकते हो guidely पर कि क्या आपका मैं यहाँ पर दे रही हूँ। तो आपको अगर अच्छा लगता है तो आप ज्वाइन कर सकते हो। ओके, तो चलिए बाय बाय, टेक केयर।